Hello everyone, welcome to Nayra study hub. आप सब कैसे हैं? I hope कि आप सभी अच्छे होंगे और अपनी स्टडी को कंटिन्यू कर रहे होंगे। फ्रेंड्स, आज का जो लेक्चर हो जाता है वो लेक्चर आपका सब्जेक्ट साइंस से है, जिसके वस्तुनिष्ठ टाइप क्वेश्चंस की सीरीज को कंटिन्यू करेंगे। आज ये आपके वस्तुनिष्ठ टाइप क्वेश्चंस कंप्लीट हो जाएंगे, इसके बाद अति लघुत्तरीय टाइप क्वेश्चंस की सीरीज को कंटिन्यू करेंगे। सो, अगर आपने चैनल पर अभी विजिट किया है और चैनल पर न्यू है तो आप लोग चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कर लें, जिससे कोई भी नोटिफिकेशन हो वो आप तक पहुंच सके। तो चलते हैं आज की सीरीज का फर्स्ट नंबर क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन आपका हो जाता है, वो दर्पण जिसके बाहरी सतह पर कलई किया होता है तथा अंदर सतह चमकीला होता है क्या कहलाता है? अवतल दर्पण, उत्तल दर्पण, दोनों कोई नहीं। तो इसमें आंसर जो आपका हो जाता है वो हो जाता है अवतल दर्पण। ठीक है, यानी ऑप्शन राइट है। वो दर्पण जिसके बाहरी सतह पर कलई नहीं होता। अब देखिए ये इसका अपोजिट है। पहले क्या कह रहे थे पहले क्वेश्चन में कि वो दर्पण जिसके बाहरी सतह पर कलई किया होता है। अब क्या है, बाहरी सतह पर कलई नहीं होता है बल्कि क्या होता है, चमकदार होता है और अंदर के सतह पर कलई होता है। इसका एकदम से अपोजिट है। तो जब अपोजिट है तो क्या होगा, अवतल है यानी उत्तल होगा, है ना, यानी बा ऑप्शन राइट है देखिए यहाँ पे। और ऑप्शन में अवतल दर्पण, उत्तल दर्पण दोनों या कोई नहीं, लेकिन आपका आंसर जो है वो बा ही राइट होगा। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। वो दर्पण जिसके अंदर के सतह पर परावर्तन की घटना होती है कहलाता है। परावर्तन की घटना, तो अवतल दर्पण, उत्तल दर्पण दोनों या कोई नहीं। तो इसमें आप देख लें कि वो दर्पण जिसके अंदर के सतह पर परावर्तन की घटना होती है क्या कहलाता है, तो अवतल दर्पण कहलाता है। अब उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन आपका हो जाता है, आवृत्ति का मात्रक होता है, तो एम्पियर होता है, हर्ट्ज होता है, मीटर होता है, डेसिबल होता है। तो इसमें आंसर आपका हो जाता है, यहाँ पे हम ए एक सौ सत्ताईस यानी वन ट्वेंटी सेवन का आंसर देख लेते हैं, हर्ट्ज होता है, यानी कि बा ऑप्शन आपका राइट हो जाता है। किसी वस्तु द्वारा प्रति सेकंड किए गए कंपनों की संख्या कहलाती है आवृत्ति, आयाम, आवर्तकाल या समय। तो क्या कहलाता है, तो इसमें आवृत्ति हो जाती है, यानी कि आ ऑप्शन आपका राइट हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन है, कंपन करती हुई वस्तु का अधिकतम विस्थापन कहलाता है, आयाम, आवृत्ति, आवर्तकाल, विद्युत धारा। तो इसमें आपका आंसर हो जाता है आयाम, यानी ऑप्शन राइट हो जाता है। पानी का क्वथनांक होता है जीरो डिग्री सेल्सियस, हंड्रेड, दस डिग्री सेल्सियस, हंड्रेड डिग्री सेल्सियस या बीस डिग्री सेल्सियस। तो इसमें आपका आंसर जो हो जाता है वो हंड्रेड डिग्री सेल्सियस या सौ डिग्री सेल्सियस हो जाता है।
और इसमें आप कह सकते हैं कि 212 डिग्री फ़ारेनहाइट भी होता है। आपका 212 डिग्री फ़ारेनहाइट हो या 100 डिग्री सेल्सियस हो, आप इन्हीं पर टिक करेंगे। कुछ पदार्थ ऐसे होते हैं जो गर्म करने पर ठोस अवस्था से सीधे गैसीय अवस्था में बदल जाते हैं। इस क्रिया को क्या कहते हैं? तो ऊर्ध्वपातन कहते हैं, हिम कहते हैं, वाष्प कहते हैं या कोई नहीं, तो ऊर्ध्वपातन कहलाता है, यानी कि आ ऑप्शन आपका राइट हो जाता है। ठीक है ना, कि जैसे कुछ पदार्थ कैसे होते हैं तो जो गर्म करने पर क्या होता है, ठोस अवस्था से सीधे वो क्या होते हैं, वो गैसीय अवस्था में परिवर्तित हो जाते हैं, तो उनको क्या कहा जाता है, तो ऊर्ध्वपातन कहा जाता है। और पहाड़ के निकट निश्चित दूरी पर जब कोई ध्वनि उत्पन्न की जाती है तो ध्वनि पहाड़ से टकरा कर परावर्तित होकर पुनः वापस आती है। अब जैसे आप लोग पहाड़ी इलाके में गए, कहीं घूमने गए, तो क्या होता है, ये पहाड़ है, ठीक है ना, आपने क्या किया, आपने कोई भी नाम लिया, कुछ भी कहा, मान लीजिए आपकी फ्रेंड का नाम राम है, तो आप बोले, क्या बोले, राम बोले, तो क्या होता है, जैसे कि क्वेश्चन में है कि पहाड़ के निकट निश्चित दूरी पर जब कोई ध्वनि उत्पन्न की जाती है तो ध्वनि पहाड़ से टकरा कर, अब ये टकराएगी, जैसे आपने राम कहा तो टकराएगी, परावर्तित होकर पुनः वापस आती है, यानी आपके पास क्या होता है, वो पुनः, जैसे आप यहाँ पे खड़े हुए हैं और आपने कहा राम, तो ये गई और फिर पुनः वापस आपके पास आई। पहले उत्पन्न की गई मूल ध्वनि की भांति ध्वनि सुनाई पड़ती है, क्या कहलाती है? तो इसमें कहती कहलाती है प्रतिध्वनि कहलाती है, यानी कि सा ऑप्शन आपका राइट हो जाता है। क्वेश्चन है, मानव का कान एक निश्चित सीमा के बीच की आवृत्तियों की ध्वनि सुन सकता है, 20 से बीस हजार हर्ट्स, 20 हर्ट्स, 5 हर्ट्स, 20 हर्ट्स से कम। तो आंसर आपका आ ऑप्शन हो जाता है 20 से बीस हजार हर्ट्स। ठीक है, फिर अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन पर चलने से पहले फ्रेंड्स, अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और अपने फ्रेंड्स में भी वीडियो ज़रूर शेयर किया कीजिए, क्योंकि उनको भी बेनिफिट मिल सके। ठीक है ना। B O D biological oxygen demand होता है जल प्रदूषण का मापन, वायु प्रदूषण का मापन, मृदा प्रदूषण का मापन या सभी। तो जल प्रदूषण का मापन यानी ऑप्शन आपका राइट है। ग्लोबल वार्मिंग का अर्थ है पृथ्वी का गर्म होना, पृथ्वी का ठंडा होना, दोनों कोई नहीं। तो आपको अच्छे से पता है ग्लोबल वार्मिंग क्या होता है, तो पृथ्वी का गर्म होना होता है, यानी ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, तो राइट हो जाएगा। ठीक है, उसके बाद हम बात कर लेते हैं ग्लोबल वार्मिंग के कारण क्या है। उत्तरी ध्रुव की बर्फ पिघल जाती है, दक्षिणी ध्रुव की बर्फ पिघल जाती है, दोनों या कोई नहीं। तो आंसर आपका हो जाता है सा, यानी कि दोनों, यानी उत्तरी ध्रुव की भी बर्फ पिघल जाती है और दक्षिणी ध्रुव की भी बर्फ पिघल जाती है, यानी दोनों हैं, तो सा ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। ओजोन परत को कहते हैं।
तो जीवन रक्षक परत, जीवन विनाशक परत, दोनों या कोई नहीं। तो आपको पता है कि ओजोन परत को क्या कहा जाता है? तो जीवन रक्षक परत कहा जाता है। ओजोन परत को देखिए हमारी पृथ्वी का कवच भी माना जाता है और ओजोन लेयर, लेयर क्या होती है? पृथ्वी की सतह से 10 किलोमीटर के बाद 40 किलोमीटर तक फैली हुई है, जिसे समताप मंडल कहा जाता है। क्या कहा जाता है? तो समताप मंडल कहा जाता है। ओजोन परत के क्षरण का कारण है chlorofluorocarbon, carbon dioxide, sulphur dioxide या सभी। तो इसमें हो जाता है क्लोरोफ्लोरोकार्बन हो जाता है, यानी कि आ ऑप्शन आपका राइट हो जाता है। दाब का सूत्र है P बराबर F अपॉन A या बा है P बराबर A upon F या सा है P बराबर A square is upon F या F is equal to F square upon A। तो आंसर आपका हो जाता है P बराबर F बटे A। ठीक है, पास्कल का मात्रक है, तो पास्कल का मात्रक क्या है यहाँ पे देख लेते हैं। ऊर्जा का है, यानी पास्कल किसका मात्रक है। यहाँ पे क्वेश्चन का मतलब ये है कि पास्कल किसका मात्रक है, ऊर्जा का, दाब का, त्वरण का या बल का। तो दाब का हो जाता है, यानी कि आपका जो बा ऑप्शन है वो राइट हो जाता है। ठीक है, वस्तुओं से ध्वनि उत्पन्न करने की कितनी कितनी विधियां होती हैं? तो आघात से, रगड़ने से, फूंक मारने से, तारों को खींचकर छोड़ने से या सभी से। तो यहाँ पे जान लेते हैं कि हम ट्यूनिंग कांटा मारकर, यानी यहाँ पे पहले हम ये समझ लेते हैं होती कितनी है। तो टोटल होती हैं पांच। कौन कौन सी होती हैं? तो हम ट्यूनिंग कांटा मारकर, सेकंड हो जाती हैं दो वस्तुओं को तोड़कर, थर्ड हो जाती है खरोंच कर, फोर हो जाती है रगड़ कर और फाइव हो जाती है फूंक मारकर या हिलाकर। तो इसमें क्या होता है, ध्वनि उत्पन्न कर सकते हैं इस तरह से, और सभी वस्तुएं कंपन की वजह से ध्वनि उत्पन्न करती हैं। ठीक है, तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अभी क्वेश्चन पर चलने से पहले देखिए यहाँ पे इसमें हम टिक कर देते हैं, आघात से, रगड़ने से, फूंक मारने से, तारों को खींचकर छोड़ने से और सभी से, यानी कि द ऑप्शन आपका क्या है, तो राइट हो जाता है। विज्ञान और प्रौद्योगिकी का संबंध है, तो सामान्य, घनिष्ठ, अल्प, अति अल्प। तो घनिष्ठ संबंध है भाई, विज्ञान और प्रौद्योगिकी क्या है, तो इसमें दोनों में घनिष्ठ संबंध है, इसलिए बा ऑप्शन आपका राइट हो जाता है। आधुनिक ईंधन क्या है, लकड़ी, मिट्टी का तेल, एलपीजी, पेट्रोल, यानी एलपीजी और पेट्रोल, यहाँ पे कॉमा लगा हुआ है, और सभी। तो अब आप यहाँ पे कहेंगे कि सभी हैं, सभी तो लकड़ी तो क्या है, बहुत पुरानी मतलब काफ़ी टाइम से इसका यूज़ किया जाता है। यहाँ पे आधुनिक की बात हो रही है, है ना। तो थोड़ा सा इस तरह के जो क्वेश्चंस होते हैं वो कंफ्यूज करने वाले होते हैं, लेकिन आप लोग बिल्कुल भी कंफ्यूज ना होइए। आपको पता है कि एलपीजी और पेट्रोल आधुनिक ईंधन है, है ना। तो सा ऑप्शन आपका राइट हो जाता है। मनोरंजन के साधन है वीडियो गेम, बिल्कुल है भाई, बच्चे देखिए कैसे लगे रहते हैं वीडियो गेम में, ऐसे लगता है कि आ, वो मतलब वीडियो गेम के ही लिए बने हैं, है ना। कंप्यूटर, इससे भी आप मनोरंजन करते हैं, टेलीविजन, तो यानी कि सा ऑप्शन आप, यानी द ऑप्शन आपका राइट है, सभी हैं, है ना, सभी हैं, इसलिए आपका द ऑप्शन राइट है। स्वस्थ मनुष्य के शरीर का ताप होता है सैंतीस डिग्री सेल्सियस से अट्ठानवे डिग्री छः फारेनहाइट, या अड़तीस डिग्री सेल्सियस या अट्ठानवे डिग्री सेल्सियस या सौ डिग्री सेल्सियस। तो आपका आ ऑप्शन राइट है, यानी सैंतीस डिग्री सेल्सियस और ब्रैकेट में क्या है अट्ठानवे दशमलव छः डिग्री फारेनहाइट, ये आपका आंसर हो जाता है, यानी आ ऑप्शन आपका राइट हो जाता है। ठीक है। ऊष्मा की मात्रा निर्भर करती है वस्तु के द्रव्यमान पर, तापांतर पर, विशिष्ट ऊष्मा या सभी। तो इसमें आंसर आपका कौन सा हो जाता है? तो आंसर आपका हो जाता है सभी, है ना। तो इसमें सभी हो जाता है, यानी द ऑप्शन आपका राइट है। विशिष्ट ऊष्मा का सूत्र है Q upon M S T, Q sorry यहाँ पे अपॉन नहीं, is equal to है, ठीक है ना। Q is equal to M S T और Q is equal to M S, Q is equal to M T या कोई नहीं, तो Q is equal to M S T, यानी ऑप्शन राइट है। जल वाष्प के द्रव में बदल जाने की क्रिया कहलाती है वाष्पन, संघनन, ऊर्ध्वपातन, कोई नहीं। तो यहाँ पे देख लेते हैं क्या कह रहे हैं कि जल वाष्प के द्रव में बदल जाने की क्रिया क्या कहलाती है, ठीक है, तो संघनन कहलाती है, यानी बा ऑप्शन आपका राइट हो जाता है। किसी द्रव्य को वाष्प में बदलने की क्रिया कहलाती है वाष्पन, गलनांक, संघनन, सभी, तो वाष्पन हो जाती है, यानी ऑप्शन राइट हो जाता है। ऊर्ध्वपातन का उदाहरण है कपूर, नौसादर, दोनों या हीरा, तो इसमें आपका हो जाता है दोनों, कपूर और नौसादर। क्यों हो जाता है? देखिए ऊर्ध्वपातन एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें कोई ठोस द्रव्य में बदलने यानी बदले बिना क्या होता है, सीधे वाष्प में बदल जाता है, तो यही ऊर्ध्वपातन की क्रिया कहलाती है। और किसमें होता है? तो कपूर और नौसादर में ऐसा होता है, यानी ऊर्ध्वपातन का ये उदाहरण, ऊर्ध्वपातन के ये उदाहरण है, ठीक है। हर्ट्ज मात्रक है, तो हर्ट्ज किसका मात्रक है? तो ऊर्जा का, आवृत्ति का, तरंगदैर्घ्य का, विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का। तो आंसर हो जाता है इसमें 151, यहाँ पे देख लेते हैं।
आपका आवृत्ति हो जाता है, यानी कि बा ऑप्शन आपका राइट है। तरंग, ध्वनि तरंगों की आवृत्ति होती है बीस हर्ट्ज से कम, बीस हजार हर्ट्ज से अधिक, बीस हर्ट्ज से बीस हजार हर्ट्ज तक या उपयुक्त तीनों, तो तीनों नहीं है, बीस हर्ट्ज से बीस हजार हर्ट्ज तक। एल्कीन उदाहरण है, किसका एल्कीन उदाहरण है? तो मैथेन का है, एथिलीन का है, एथेन का है या कोई नहीं। तो इसमें एल्कीन जो उदाहरण हो जाता है वो हो जाता है एथिलीन का। एल्काइन का उदाहरण है एसिटिलीन, मेथेन, एथेन, कोई नहीं। तो एल्काइन का उदाहरण है एसिटिलीन। कार्बनिक यौगिक में पाया जाता है क्लोरीन, कार्बन, जिंक, लेड। तो आंसर है कार्बन, यानी कार्बनिक यौगिक में क्या पाया जाता है? तो कार्बन पाया जाता है। इंसुलिन हार्मोन की कमी से होता है डायबिटीज, कैंसर, बुखार, कॉलरा। तो इसमें इंसुलिन हार्मोन की कमी से क्या होता है? तो डायबिटीज। ध्वनि की तीव्रता मापी जाती है डेसिबल में, मीटर में, किलोमीटर में या पास्कल में। तो आपको पता है ध्वनि की तीव्रता डेसिबल में मापी जाती है। पर्यावरण दिवस मनाया जाता है पाँच जून, सात जून, आठ जून, नौ जून। तो पर्यावरण दिवस मनाया जाता है पाँच जून को। निम्नलिखित में से एसिटिलीन का रासायनिक सूत्र है सी एच या C two H six, C two H four या सी टू एच टू। तो इसमें आंसर आपका जो हो जाता है वो हो जाता है सी टू एच टू हो जाता है। ठीक है, जब यहाँ पे क्वेश्चन देखते हैं, जब वस्तु अवतल दर्पण के मुख्य फोकस एवं वक्रता केंद्र के मध्य रखी हो तो प्रतिबिंब बनेगा उल्टा वास्तविक वस्तु से बड़ा या सीधा वास्तविक तथा वस्तु से छोटा, या उल्टा वास्तविक तथा वस्तु से छोटा, या सीधा वास्तविक तथा वस्तु से बड़ा। तो the option आपका राइट हो जाता है। वायुमंडलीय दाब का मात्रक क्या है? पास्कल, बार, कैंडेला या केल्विन। तो पास्कल हो जाता है। बैरोमीटर से मापा जाता है वायुमंडलीय दाब, दाब या संवेग या ऊर्जा। तो बैरोमीटर से मा, मापा जाता है वायुमंडलीय दाब, यानी ऑप्शन राइट है। दा द्रव्य में दाब का सूत्र है P बराबर एच डी जी या P बराबर एच जी या P बराबर एफ ए या सभी। तो आंसर आपका फर्स्ट यानी ऑप्शन है P बराबर एच डी जी हो जाता है। प्रदूषण के प्रकार हैं, तो प्रदूषण के प्रकार है जल प्रदूषण, वायु प्रदूषण, मृदा प्रदूषण या सभी। तो आप लोगों को बहुत अच्छे से पता है, स्टार्टिंग से आप लोग पढ़ते चले आ रहे हैं कि प्रदूषण के सभी हो जाते हैं प्रकार। भाई जल में भी क्या होता है, जल प्रदूषण, वायु प्रदूषण, मृदा प्रदूषण, ये सभी हैं, यानी कि the option आपका राइट है। मीना माता रोग होता है तो जल से, जल में पारे से, जल में नाइट्रोजन से, जल में ऑक्सीजन से या सभी से। तो जल में पारे से होता है, यानी आ ऑप्शन राइट है। ब्लू बेबी सिंड्रोम किसकी अधिकता से होता है? पेयजल में नाइट्रेट से, पेयजल में फ्लोरो फ्लोराइड से या पेयजल में क्लोरीन से या सभी से। तो पेयजल में नाइट्रेट से, ऑप्शन राइट है। तरंग गति कितने प्रकार की होती है? तो तरंग गति आपकी हो जाती है एक या दो या तीन या चार प्रकार की होती है। तो तरंग गति दो प्रकार की होती है, कौन कौन सी होती है? तो फर्स्ट नंबर पे आपका हो जाता है अनुदैर्घ्य तरंग। क्या हो जाती है? अनुदैर्घ्य अनुदैर्घ्य तरंग हो जाती है, ठीक है, अनुदैर्घ्य तरंग हो जाती है। और सेकेंड नंबर पर क्या हो जाती है? अनुप्रस्थ। सेकेंड नंबर पर क्या हो जाती है? अनुप्रस्थ तरंग हो जाती है, ठीक है। तो इस तरह से दो प्रकार हो जाते हैं। तरंग गति कितने प्रकार की होती है? ये तो हो गया आपका दो, ठीक है ना, बा ऑप्शन राइट है। कार्बन के दो अपररूप हैं, हीरा ग्रेफाइट, दोनों कोई नहीं। तो इसमें आपका दोनों हो जाते हैं, यानी कि हीरा और ग्रेफाइट दोनों हैं, इसलिए दोनों हो जाते हैं। तो कार्बन के दो प्रमुख अपररूप, ये दोनों एक ही तत्व के शुद्ध रूप होने के बावजूद क्या है, संरचना में दोनों अलग-अलग होते हैं। हाइड्रोकार्बन बना होता है हाइड्रोजन से, कार्बन से, दोनों से या कोई नहीं। तो इसमें भी आपका आंसर दोनों ही है, यानी इसका ऑप्शन आपका राइट हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं। फ्रेंड्स, अगर सेशन आप लोगों को अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर किया कीजिए, क्योंकि लाइक करने से क्या होता है कि हम मोटिवेट मोटिवेट होते हैं और हम बेहतर से बेहतरीन करने की कोशिश करते हैं। वैसे हम अपना हंड्रेड टेन परसेंट आप लोगों को देते हैं, तो आप लोगों का भी फ़र्ज़ बनता है कि सेशन अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर क्या कीजिए, और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। असंतृप्त हाइड्रोकार्बन है मेथेन, एथेन, दोनों कोई नहीं। तो असंतृप्त हाइड्रोकार्बन की बात हो रही है, तो सबसे पहले असंतृप्त हाइड्रोकार्बन के बारे में जान लेते हैं। जिस हाइड्रोकार्बन में क्या होता है, कम से कम एक कार्बन कार्बन द्विबंध या कम से कम एक कार्बन कार्बन त्रिबंध पाया जाता है, उसे क्या कहते हैं, उसे असंतृप्त हाइड्रोकार्बन कहते हैं। तो इस तरह से ये दोनों आपके राइट हो जाते हैं, यानी कि मैथेन और एथेन। वायु प्रदूषण का सूचक है, क्या है? शैवाल, कवक, लाइकेन, जीवाणु। तो आपका वायु प्रदूषण का सूचक यहाँ पे देख लेते हैं कौन है। तो इसमें आपका आंसर लाइकेन हो जाता है, यानी कि सा ऑप्शन आपका राइट है, ठीक है ना। लाइकेन्स वायुमंडल के सूचक होते हैं, क्या है? विशेष रूप से जब वायुमंडल में सल्फर डाइऑक्साइड की सांद्रता होती है, वायु प्रदूषक वर्षा जल में घुल जाते हैं, ठीक है। अम्ल वर्षा का कारण है, अम्ल वर्षा का क्या कारण है? वायु प्रदूषण, जल प्रदूषण, मृदा प्रदूषण या सभी। तो वायु प्रदूषण हो जाता है। उसके बाद चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अम्ल वर्षा में उपस्थित अम्ल हैं नाइट्रिक अम्ल तथा सल्फ्यूरिक अम्ल।
और सिट्रिक अम्ल, एसिटिक अम्ल, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल। तो आंसर है आपका आ, नाइट्रिक अम्ल तथा सल्फ्यूरिक अम्ल। भोपाल गैस त्रासदी का कारण कौन सी गैस है? तो ethyl isocyanate, methyl isocyanate, carbon dioxide, carbon monoxide. तो मिथाइल आइसोसाइनेट ये हो जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। ताजमहल का दिन प्रतिदिन भद्दा होने का कारण क्या है? अब आपने देखा होगा ताजमहल को, देखिए उसमें जो चमक थी अब वो नहीं है, तो आखिर इसकी वजह क्या है? और जबकि ये सफ़ेद संगमरमर से बना हुआ है, है ना, तो इसको तो जैसे का तैसा ही रहना चाहिए था, लेकिन इसमें ऐसा क्यों हुआ है? तो ग्रीन हाउस प्रभाव के कारण, ओजोन परत या अम्ल वर्षा या कोई नहीं। तो इसमें जो अम्ल वर्षा है, है ना, वो आपका जो है राइट आंसर हो जाता है, यानी कि आपका सा ऑप्शन राइट है। ग्रीन हाउस गैस है methane, carbon dioxide, nitrous oxide या सल्फर डाइऑक्साइड या क्लोरीन या हाइड्रोजन। तो आ यानी methane, carbon dioxide, nitrous oxide ये हो जाता है ग्रीन हाउस प्रभाव का कारण है। ये आज की सीरीज का लास्ट क्वेश्चन है। सीरीज का यानी आज का जो सेशन है उसका तो लास्ट क्वेश्चन है ही है, जो सीरीज में वस्तुनिष्ठ टाइप क्वेश्चन है उसमें भी लास्ट क्वेश्चन है, ठीक है ना। अब इसके बाद हम लोग क्या पढ़ेंगे, हम लोग पढ़ेंगे अति लघुत्तरीय टाइप क्वेश्चंस की सीरीज को, ठीक है। यानी सीरीज तो एक ही है, लेकिन उसमें जो है वस्तुनिष्ठ टाइप क्वेश्चंस हैं और अति लघुत्तरीय टाइप हैं और लघुत्तरीय टाइप है, ठीक। तो ग्रीन हाउस प्रभाव का कारण है वायु प्रदूषण, जल प्रदूषण, मृदा प्रदूषण या कोई नहीं। तो इसमें वायु प्रदूषण हो जाता है, यानी कि ऑप्शन राइट है। तो फ्रेंड्स आई होप आप लोगों को सेशन अच्छा लगा होगा, और अगर सेशन अच्छा लगा है तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि एक लाइक तो बनता ही बनता है। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिएगा, और हो सके तो अपने फ्रेंड्स में भी वीडियो ज़रूर शेयर किया कीजिए, क्योंकि इससे क्या होता है अपनी फैमिली बढ़ती है। तो फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you.